Hello friends, welcome to Star Study Point. स्वागत करते हैं आप सबका इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व वालों के लिए मोस्ट VVI क्वेश्चन यहाँ पे 2022 के बोर्ड परीक्षा के लिए हिंदी 100 मार्क्स लैंग्वेज पेपर का। दोस्तों, चाहे आप आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स तीनों स्ट्रीम छात्रों के लिए सिलेबस एक ही रहता है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को एग्जाम अलग अलग होंगे और पैटर्न में थोड़ा सा इधर उधर होगा, चूँकि 2022 के एग्जाम में आप लोगों को नए पैटर्न पे एग्जाम होने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो उसी पैटर्न पे हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन देखने वाले हैं। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं दोस्तों, आप हमारे इस वेबसाइट से कर सकते हैं। सभी सब्जेक्ट का आप लोगों को इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे, तो जाके आप लोग star study point dot com पर जाके सभी सब्जेक्ट का लाभ उठा पाएंगे दोस्तों। बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे आप लोगों को मिल जाएगा ऑब्जेक्टिव और साथ में सब्जेक्टिव प्रश्न, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे क्लास ट्वेल्व वालों के लिए हिंदी का। यहाँ पे बारहवां चैप्टर, यहाँ पे चैप्टर वाइज हम लोग आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहले कराएंगे दोस्तों, और साथ में आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके बाद मॉडल सेट और क्वेश्चन बैंक लगातार आप लोगों के लिए यहाँ पे प्रैक्टिस सेट आते रहेंगे जब तक आप लोग का यहाँ पे एग्जाम ना हो जाए 2022 का, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप भी क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके, ताकि जैसे ही नया वीडियो लेकर आऊँगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए आसानी से, ठीक है, और आप उस वीडियोज़ को आसानी से देख पाएंगे। तो चलिए हम लोग बात बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे, और हम आप, आप हमारे एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल ऐप को, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाके आप लोग जरूर प्रैक्टिस सेट कीजिए दोस्तों, सभी सब्जेक्ट का आप लोगों को मिल रहा है यहाँ पे। चलिए, उदय प्रकाश जी इनके लेखक है त्रिच। तो चलिए हम लोग उदय प्रकाश के पहले जीवन परिचय के बारे में जानेंगे और उस पर आधारित जो है क्वेश्चन देखेंगे बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे आप लोगों को एग्जाम के लिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जीवन परिचय जानते हैं हम लोग। उदय प्रकाश कौन है दोस्तों, ये त्रिच के लेखक है आप लोग के बुक में। तो चलिए यहाँ पे जीवन परिचय के बारे में जानते हैं कि समसामयिक हिंदी के प्रमुख लेखक उदय प्रकाश का जन्म उत्तर सॉरी मध्य प्रदेश के अनूपपुर में सीतापुर नामक स्थान पर हुआ था। कब हुआ था? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ बावन को, ठीक है। तो 1 जनवरी उन्नीस सौ बावन को इनका जन्म हुआ था नहीं, मतलब इन अभी जिंदे हैं दोस्तों, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हुआ था नहीं है। जब ये इनका मृत्यु हो जाएगा तब लेटेस्ट इसका एडिशन आएगा दोस्तों इस बुक का, तो वहाँ पे ये हुआ था का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इनकी माता का नाम गंगा देवी तथा पिता का नाम प्रेम कुमार सिंह था। देखिए था लिखा हुआ है, जिसका मतलब ये मृत्यु हो गए। इन्होंने सागर विश्वविद्यालय सागर मध्य प्रदेश से बीएससी तथा इसके बाद हिंदी से एमए किया, ठीक है। यहाँ पे एसए तथा इसके बाद जो ये दोस्तों यहाँ पे एमए किया, यहाँ पे एसए लिखा गया है, एमए किया है, ठीक है। बीएससी के बाद एमए होता है, बीएससी पहले किया, उसके बाद हिंदी से यहाँ पे एमए किया, मास्टर ऑफ यहाँ पे आर्ट्स, ठीक है। पढ़ाई के बाद इन्होंने कुछ समय तक जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय नई दिल्ली के भारतीय भाषा विभाग में अध्यापन कार्य भी किया है, मतलब पढ़ाया भी है दोस्तों हिंदी के भारतीय भाषा विभाग में जीएल नेहरू यूनिवर्सिटी में।
फिर उसके बाद यहाँ पे मध्य प्रदेश सरकार के सांस्कृतिक विभाग में विशेष कर्तव्यस्थ अधिकारी के रूप में भी इनका मतलब इन्होंने कार्य किया। मध्य प्रदेश सरकार में इन्होंने दिनमान के संपादन विभाग में तथा नई दिल्ली के संडे मेल में सहायक संपादक के रूप में भी कार्य किया। वहीं वे प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के टेलीविज़न विभाग में विचार एवं पटकथा प्रमुख भी रहे। इसके अलावा इन्होंने टाइम्स रिसर्च फाउंडेशन में पत्रकारिता का अध्यापन भी किया। उदय प्रकाश जी स्वतंत्र लेखन, फिल्म निर्माण और अखबारों तथा फिल्मों के लिए लेखन में पिछले कई दशकों से निरंतर कार्यरत हैं। तो ये था दोस्तों इनके जीवन परिचय के बारे में कुछ डिटेल्स। इनका नाम, इनके पिताजी का नाम, इनके जन्म कहाँ पे हुआ था, किस इसका प्रारंभिक शिक्षा कहाँ तक पढ़े, क्या-क्या कार्य किए, ये सभी जीवन परिचय में आया। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं इनके द्वारा कुछ रचनाएं लिखे हैं। ये कविता संग्रह भी लिखे हैं, कहानी भी लिखे हैं, अनुवाद भी किया है और निबंध आलोचना भी किए हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग और फिल्म टीवी भी देखे हैं दोस्तों। यहाँ पे ये अलग ऑप्शन है, इसके नीचे में होना चाहिए था, तो यहाँ पे आ गया है। देखिए कविता संग्रह सुनो कारीगर, रात में हारमोनियम, अबूतर कबूतर आदि, ये सभी कविता संग्रह इनका। कहानी जो है दरियाई घोड़ा, त्रिच, त्रिच जो है आप लोग का चैप्टर ये कहानी है। और अंत में प्रार्थना, दत्तात्रेय के दुख, अरेवा परेवा, पॉल गोमरा का स्कूटर, पीली छतरी वाली लड़की, मोहनदास, मैंगोसिल आदि, ये सभी कहानी है किनके द्वारा, उदय प्रकाश जी के द्वारा लिखा हुआ। अब चलिए अनुवाद के बारे में बात करते हैं। कला अनुभव, इंदिरा गांधी की आखिरी लड़ाई, रोमिया रोला का भारत, लाल घास पर यहाँ पे नील क्या है दोस्तों, नीले घोड़े। ठीक है, तो ये सभी अनुवाद किए हैं। उसका निबंध आलोचना में बात करते हैं तो ईश्वर की आंख, उसके बाद फिल्म टीवी भी अनेक धारावाहिक और फिल्मों के लिए भी स्क्रिप्ट लिख चुके हैं ये उदय प्रकाश जी। तो हम लोग बात करते हैं दोस्तों अब इनके चैप्टर पर आधारित कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो आप लोगों के बुक से लिए गए हैं, ये सारे क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ तक देख चुके हैं दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है दोस्तों यहाँ से। ठीक है, तो वो सभी जीवन परिचय था दोस्तों। अब हम लोग मेन मुद्दे पे आते हैं, मतलब मेन आप लोगों को चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन, VVI क्वेश्चन, वही प्रीवियस ईयर्स वाले। चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि त्रिज के लेखक है। तो त्रिज के लेखक क्या है दोस्तों, तो यहाँ पे उदय प्रकाश जी है। तो सही उत्तर यहाँ पे का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उदय प्रकाश जी के द्वारा लिखा हुआ है त्रिज चैप्टर। ठीक है, दूसरा नंबर देखते हैं कि त्रिच किसका पर्याय बनकर उभरा है। तो त्रिच जो है दोस्तों ये जहरीला है, मतलब त्रिच एक प्रकार का छिपकली प्रजाति का जहरीला, यहाँ पे विष जहर के बारे में बताया गया है, इसकी तुलना किया गया है दोस्तों, और इसको हम लोग विष खापर भी बोलते हैं। तो त्रिच किसका पर्याय बनकर उभरा है, तो ये उभरा है दोस्तों आतंक का। क्या क्या चीज़ का, आतंक का। तो दो का ऑप्शन नंबर ए। तीन नंबर यहाँ पे कि त्रिच क्या है, तो त्रिच जो है एक छिपकली प्रजाति का विषैला जीव है, तो ये जिसको हम लोग विष खापर भी बोलते हैं। ठीक है, जिसको काटने से ये मतलब बच पाना मुश्किल है दोस्तों, असंभव है। तो ये सभी यहाँ पे बताया गया है। त्रिच क्या है, तो छिपकली प्रजाति का विषैला जीव है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे हम लोग कि त्रिच कहानी किस शैली में लिखी गई है। तो त्रिच जो है एक आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई है दोस्तों। तो चार का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या है त्रिच कहानी किस शैली में लिखी गई है? तो आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर कि उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में तिब्बत कविता के लिए उदय प्रकाश जी को कौन सा पुरस्कार मिला था? देखिए उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में इनको तिब्बत के तिब्बत कविता के लिए, ठीक है, पुरस्कार मिला था दोस्तों। तो वो कौन सा पुरस्कार था वो बताना है। तो वो था भरत भूषण अग्रवाल पुरस्कार। कौन सा था? भरत भूषण अग्रवाल पुरस्कार, ठीक है। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा जाता है और प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग छः नंबर कि सुनो कारीगर, क्या है दोस्तों यहाँ पे कि सुनो कारीगर किसकी रचना है? तो सुनो कारीगर जो रचना है यह है आपका उदय प्रकाश जी के द्वारा लिखा हुआ, ठीक है। सुनो कारीगर जो कविता संग्रह है, ठीक है, इनका अभी जस्ट हम लोग जीवन परिचय में पढ़े हैं। सात नंबर है कि चांदनी रात में जो ओस और शीत होती है उसमें क्या होता है? तो चांदनी रात में जो ओस और शीत होती है उसमें जो होता है आपका वो आपका अमृत होता है। क्या होता है? अमृत के रूप में यहाँ पे बताया गया है आप लोग के चैप्टर त्रिच में। चलिए हम लोग लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आठ नंबर, कहानी शिल्प के अंतर्गत क्या नहीं आता है? तो कहानी शिल्प के अंतर्गत जो नहीं आता है वो आपका यहाँ पे अलंकार, भाषा, शैली, संवाद ये सभी आते हैं, लेकिन जो है आपका अलंकार जो है वो कहानी शिल्प के अंतर्गत नहीं आता है। ये उदय प्रकाश जी के द्वारा यहाँ पे बताया गया है दोस्तों त्रिश चैप्टर में। और टोटल आठ क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक त्रिश चैप्टर से वो सारे क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में कवर कर चुके हैं। अगर आप भी क्लास ट्वेल्व के छात्र हैं दोस्तों और वीडियो को लास्ट तक आप लोग जरूर देखे होंगे, यहाँ तक देखे होंगे तो जरूर इस चैप्टर से अगर क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप लोग एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा, ठीक है। और भी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना चाह रहे हैं तो आप हमारे इस वेबसाइट की मदद से कर सकते हैं। Stark study point dot com Google पे लिखिएगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट जरूर कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखने के लिए आपका यहाँ तक बहुत बहुत धन्यवाद।